So hello guys, welcome to our channel और welcome back to our channel. तो ये वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे complexometric titration की टाइप्स कितनी होती है, means types of complexometry titration. तो पिछली वाली वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा था complexometric titration आखिरकार होते क्या है, तो वो उस वीडियो की लिंक आपको इस इस जगह कार्ड के थ्रू आ रही होगी। तो मेरी आपसे दोस्तों रिक्वेस्ट है कि आप उस वीडियो को भी क्लिक करिए और उस वीडियो को भी देखिए, क्योंकि आपके complexometric titration का बेसिक क्या है, क्यों हम लोग उसे करते हैं, किस प्रिंसिपल और किस बेसिक पे वो complexometric titration है, तो वो वाली चीज़ें इस वीडियो में बताई गई है। सो, हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे टाइप्स complexometric titration. तो हम लोगों ने पढ़ लिया है, अब हम बात करेंगे कि टाइप्स कितने होते हैं, कि complexometric titration के टाइप्स कितने होते हैं। सो बेसिकली complexometric titration को चार पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, direct titration, back titration, replacement titration और एल्कामेट्री titration. तो पहले की ये तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये थोड़े से डिफिकल्ट है अंडरस्टैंड करने में, लेकिन अगर आपको सिंपल लैंग्वेज में समझाया जाए तो आपको ये आराम से आ जाएंगे। तो इसी स्लाइड में बहुत ही सिंपल तरीके से समझाया गया है। तो शुरू करते हैं सबसे पहले डायरेक्ट titration. डायरेक्ट titration दोस्तों सबसे ईजी titration होता है। मीन्स ये जो titration है ये सबसे बेसिक है, इजी है और इसे सब लोग करते हैं। लैब में भी जो आप एसिड और बेस के बीच में जो titration करते हैं वो भी दोस्तों डायरेक्ट titration ही है। डायरेक्ट titration में क्या होता है, डायरेक्ट titration में पढ़ते हैं complexometric titration is a type of volumetric analysis where the coloured complex is used to determine the end point. तो दोस्तों आपको पता होगा कि कॉम्प्लेक्सोमेट्री titration में जो एंड पॉइंट है, मीन्स जैसे हम पता करते हैं कि अब ये complexometric titration खत्म हो चुका है, वो है आपका change in colour. Means colour में पूरी तरह से चेंज होना, जैसे कि वो पहले येलो था अब वो रेड हो गया, मीन्स आपका अब सारे मॉलिक्यूल्स रिएक्ट कर गए हैं। अब आपको बारी है कैलकुलेशन करने की। कैलकुलेशन के लिए आपको फॉर्मूलाज दिए जाते हैं। आप ब्यूरेट में आप लोगों ने कितना टाइट्रेंट और टाइट्रेंट निकाला है वो आपको बताया जाता है, और उसमें आप फॉर्मूले में पुट करके आप उसकी वैल्यू निकालते हैं। ठीक है, तो डायरेक्ट titration में क्या है, this type of titration is one of the common method used in laboratories. मतलब कि डायरेक्ट titration जो है one of the commonest, mean सबसे ज़्यादा जो लैब में यूज़ किया जाता है वो है direct titration, which determines the unknown concentration of a analyte. Which determines the unknown concentration. Unknown का मीन्स मतलब है कि हमें पता लगाना है। हमने आपको एक सोल्यूशन दिया, उसमें कुछ मेटल आयन प्रेजेंट है। अब आपको ये बारी है कि आप ये पता लगाइए कि मेटल आयन उसमें कितने हैं, है ना, और किस अमाउंट में है और कौन सा मेटल आयन है। जब आप ये सब पता लगाएंगे तब आपको मिलेगा, आपका एक वैल्यू मिलेगी, वो उस वैल्यू को आप लोग चेंज करेंगे, अपने फॉर्मूले में पुट करेंगे और तब आपको पता चलेगा कि उसमें कितना मेटल आयन है। करीब वन ग्राम मेटल आयन है या टू ग्राम है, वो तो आपको सोल्यूशन पे डिपेंड करता है। ठीक है, Unknown concentration of an analyte has been identified, means unknown concentration of the metal, means unknown concentration जो मेटल है उसको आपको आइडेंटिफाई करना है। तो डायरेक्ट titration में करते क्या है, बहुत ही सिंपल है दोस्तों। ये है आपकी ब्यूरेट, यहाँ पे होता है आपका टाइट्रेंट और ये होता है टाइट्रेंट। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग डालते हैं E D T A. E D T A हमारा बहुत ही अच्छा टाइट्रेटिंग कंपाउंड है। ई डी टी ए अच्छा क्यों है? क्योंकि दोस्तों ई डी टी ए का खास बात यह है कि ये सारे मेटल के साथ रिएक्ट कर जाता है। बाकी जो टाइट्रेंट है वो सारे मेटल के साथ रिएक्ट कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, लेकिन ई डी टी ए का एक ये कैरेक्टरिस्टिक है कि ये सबके साथ रिएक्ट कर जाता है। तो ई डी टी ए को हम लोग बेस्ट यूज़ करते हैं। तो ऊपर लेते हैं हम लोग ई डी टी ए और नीचे लेते हैं हमारा सोल्यूशन, जिस चीज़ को हम लोगों को टाइट्रेट करना है, जिस चीज़ की हम लोगों को निकालने की इसमें मेटल आयन कितने हैं। Drop by drop, drop by drop हम लोग ई डी टी ए डालते रहते हैं। ड्रॉप बाय ड्रॉप डालने से क्या होता है कि ये E D T A slowly slowly metal के साथ रिएक्ट करता है। स्लोली स्लोली एक समय आता है जब चेंज हो जाता है कलर। मीन्स अभी देखिए तो आप ये पिंक है, अभी आप देखिए तो ये पिंक है। जैसे ये पिंक का कलर चेंज हो जाए, मीन्स ये रेड हो जाए, येलो हो जाए, ऑरेंज होता है, मतलब कोई भी अगर इस पर कलर चेंज हो गया तो आप समझ जाइए कि आपका titration ख़त्म हो चुका है। और तब आप ये जो स्टॉप कॉर्क है वो आप बंद कर देंगे और ई डी टी ए गिरना बंद हो जाएगा। बस अब जब ब्यूरेट में आपको मेजरमेंट तो लिखी होती है एम एल में, वो आपको बस जान लेना है कि कितने एम एल यूज़ हुआ है, आपको फॉर्मूले में पुट करना है और बस सिंपली डायरेक्ट titration आपका हो जाएगा। नेक्स्ट titration देखते हैं। डायरेक्ट titration तो बहुत ईजी था, नेक्स्ट titration देखते हैं। तो नेक्स्ट titration है दोस्तों बैक titration. अब बैक titration दोस्तों थोड़ा सा डिफिकल्ट है समझने के लिए, आप आप इसको समझ लीजिए कि बैक titration होता क्या है। डायरेक्ट titration में हम लोग कान जो है वो सीधा पकड़ते हैं, जाते हैं और सीधा कान पकड़ लेते हैं। लेकिन जो बैक titration होता है उसमें जो हम लोग कान है वो घूम के पकड़ते हैं, मीन्स घुमा के पकड़ते हैं। तो क्या है, इसको सिंपल भाषा में मैंने लिखा है, imagine that you have a sample that contains something you want to know the amount of. Means इसका मतलब है कि एक इमेजिन करिए कि आपके पास एक सोल्यूशन मैंने दिया, उस सोल्यूशन में आपको पता लगाना है कि कितने उसमें मेटल आयन है। मैंने आपको बताया नहीं, आपको पता लगाना है इसमें कितने मेटल आयन है। But it is tricky to measure the substance directly. मतलब लेकिन इस बात यह है कि ये इस बार में जो ये मैंने सोल्यूशन आपको दिया उसको आप ट्रिकी है, मीन्स आपको तुरंत नहीं पता चलेगा कि इसमें कितने मेटल है। जो भी आप ई डी टी ए डालेंगे वो इतनी जल्दी रिएक्ट नहीं करेगा मेटल आयन के साथ। मीन्स आप सीधे मेथड से, सिंपल सादे मेथड से तो आप कभी भी पता नहीं लगा सकते हैं कि E D T metal ion इसमें कितने हैं। तो आप क्या करेंगे, so instead of adding a chemical, so बजाय ई डी टी ए डायरेक्ट डालने के, you add a chemical to your sample to react with the substance you are interested, you add an excess of another amount. देखिए दोस्तों बात बात ध्यान रखिए कि एक्सेस यहाँ पे लिखा हुआ है, एक्सेस एक्सेस यहाँ पे बहुत ज़रूरी है कि हम लोग एक्सेस अमाउंट ऑफ एक सोल्यूशन डालते हैं। बैक जो डायरेक्ट titration था, डायरेक्ट titration में देखिए हम लोग डालते हैं एक्सेस नहीं डालते, जितना रिक्वायर्ड होता है उतना ही डालते हैं। लेकिन इस बैक titration में हम लोग एक्सेस अमाउंट डालते हैं, ठीक है।
That excess amount का खास बात क्या है, that easily react with your target substance. That easily means तुरंत वो जाके रिएक्ट कर जाती है। ई डी टी ए इतनी जल्दी रिएक्ट नहीं कर रही थी, लेकिन ये वाली रिएक्शन, ये वाला जो सब्सटेंस आपने डाला है, जो एक्सेस है, वो तुरंत जाके आपके कंपाउंड के साथ रिएक्ट कर जाएगी। अब बस क्या करना है, अब आपने एक्सेस में डाल दिया उसको, अब आप जितना आपने एक्सेस में डाला उसको आप मेज़र कर लीजिए। Next you measure how much of the excess substance you used, means अब आपने कितना एक्सेस, जो आपने कंपाउंड जो एक्सेस में डाला था वो तो आपने एक्सेस में डाल दिया। एक्सेस में जाने के क्या हुआ, सारे जो मेटल आयन थे कंपाउंड के, उस मेटल आयन, सारे मेटल आयन उस एक्सेस कंपाउंड के साथ उन्होंने रिएक्ट कर लिए है और बॉन्ड बना लिया है। ठीक, अब उस अब आप पता कर लीजिए कि कितना आपने एक्सेस डाला था। Then you add another chemical known as titrant. Titrant दोस्तों क्या होता है, टाइट्रेंट मैंने क्या बताया था, जो ऊपर होता है, जो ऊपर होता है उसे कहते हैं टाइट्रेंट। अब एक्सेस में तो डाल दिया, अब उसको देखिए दोस्तों, अभी तक जो बात थी वहाँ पे ये वाला पैराग्राफ, ये वाला पैराग्राफ देखिए, तो इस वाले पैराग्राफ में बताया गया है कि आप ई डी टी ए ना डाल के कोई दूसरा कंपाउंड डालेंगे उसमें, है ना, ई डी टी ए ना डाल के आप उस पर दूसरा कंपाउंड डालेंगे, तो यहाँ पे आपका बैक titration होता था। लेकिन अब जब आपने उसमें एक्सेस अमाउंट ऑफ सोल्यूशन डाल दिया है, अब आपने एक्सेस अमाउंट ऑफ सोल्यूशन डाल दिया, अब इस ये आपके लिए सिंपल बन गया है। अब इस पैराग्राफ में आपको सिर्फ बैक वो डायरेक्ट titration करनी है, इस वाले पैराग्राफ में आपको सिर्फ डायरेक्ट titration करनी है। Now you measure the how much of the excess substance you have used, then you add another chemical known as titrant which react with the excess substance. जो भी एक्सेस सब्सटेंस है उसके साथ आपका E D T A means titrant वो रिएक्ट कर जाएगी। This reaction consume the excess substance until it also use up. अब ये देखिए, ये वाला पैराग्राफ दोस्तों इंपॉर्टेंट है। By measuring how much of the titrant you are able to add with the excess, कितना आपने टाइट्रेंट डाला है जो एक्सेस के साथ रिएक्ट कर रहा है, you can calculate how much the original substance was in your sample, कि आपके ओरिजिनल सब्सटेंस में सैंपल कितने थे वो आप पता कर सकते हैं। तो दोस्तों ये हो गया बैक titration. नेक्स्ट आते हैं replacement titration. Replacement titration back titration से समझना ईजी है, तो आप समझ सकते हैं कि दोस्तों कि जो डायरेक्ट titration है, डायरेक्ट titration तो बहुत ही ईजी है, समझ में आ जाएगा आपको। बैक titration में आपको थोड़ा सा लर्न करना पड़ेगा, और रिप्लेसमेंट titration भी बैक डायरेक्ट titration की तरह ही ईजी है, आपको इसमें ज़्यादा लर्न नहीं करना पड़ेगा। तो अब मैं बता दूँ कि इसमें होता क्या है दोस्तों। रिप्लेसमेंट titration बहुत ईजी है। अब आप ये रिएक्शन देखिए, ये वाली रिएक्शन, ये वाली रिएक्शन दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। अब दोस्तों क्या था कि हमारी एक magnesium displaces M G in the form of, ठीक है, तो अब देखिए दोस्तों होगा क्या, अब जो आपका कैल्शियम है वो M G E D T A के साथ रिएक्ट करेगा और कैल्शियम ई डी टी A बना लेगा। देखिए दोस्तों क्या होता है कि कुछ कुछ कंपाउंड्स होते हैं, कुछ कुछ कंपाउंड जैसे कि कैल्शियम हो गया, कैल्शियम हो गया, मैंगनीज हो गया, ये जो मेटल आयंस है ये ईजिली डिटेक्ट नहीं होते हैं। अगर आप, मैंने आपको कोई सोल्यूशन दिया और मैंने आपको बोल दिया कि इसमें कैल्शियम है, लेकिन मैंने आपको ये नहीं पता कि इस सोल्यूशन में कितना कैल्शियम है, तो आपको इस कैल्शियम को पता लगाने में थोड़ी सी दिक्कत होगी। तो क्योंकि अनलाइक एनी अदर मेटल जैसे कि लेड हो गया, आयरन हो गया, वो सब तो titration से पता चल जाएंगे, लेकिन जो कैल्शियम है दोस्तों वो titration से सिंपली प्रेजेंट titration के साथ सिंपली डिटेक्ट नहीं होता है। क्यों नहीं डिटेक्ट होता है? क्योंकि कैल्शियम दोस्तों ई डी टी ए के साथ जल्दी रिएक्ट नहीं करता है। तो दोस्तों हम लोग इसमें करेंगे क्या, अब हम लोग करेंगे क्या कि मुझे पता है कि मेरे सोल्यूशन में कैल्शियम प्रेजेंट है, मुझे पता है कैल्शियम प्रेजेंट है, तो मैंने क्या किया, मैग्नीशियम को ई डी टी ए के साथ रिएक्ट करवा दिया, मैग्नीशियम को ई डी टी ए के साथ रिएक्ट करा दिया और जो कंपाउंड बना मैंने उसी कंपाउंड को कैल्श जो हमने सोल्यूशन दिया हुआ था उसी में डाल दिया। तभी दोस्तों ये लिखा है calcium plus M G E D T A, calcium तो था ही हमारे कंपाउंड में, magnesium plus E D T A means E D T A ने मैग्नीशियम के साथ कंपाउंड एक कॉम्प्लेक्स बनाया हुआ है, ये हमने डाला। अब करेगा क्या दोस्तों, ये जो कैल्शियम है इस एम जी को धक्का मार के बाहर निकाल देगा, ये कैल्शियम इस एम जी को धक्का मार के बाहर निकाल देगा और खुद इसके साथ बाइंड हो जाएगा। दोस्तों ये देखो यही हुआ है, कैल्शियम ने मैग्नीशियम को धक्का मार के बाहर निकाल दिया और खुद जाके इसके साथ रिएक्ट कर गया। ये देखिए कैल्शियम ई डी टी A means अब कैल्शियम ने ई डी टी ए के साथ कंपाउंड बना लिया है और मैग्नीशियम बेचारा रह गया है अकेला। अब इस अकेले मैग्नीशियम रह गया है, अब जितना मैग्नीशियम अकेला रह गया है उसको दोस्तों आप आराम से ई डी टी ए के साथ रिएक्ट कर दीजिए। जितना एम जी बचा है, मैग्नीशियम जितना बचा है उसको आप ई डी टी ए के साथ रिएक्ट कर दीजिए और ई डी टी ए के साथ जब रिएक्ट कर देंगे तो आराम से आपको उसका रीडिंग मिल जाएगी, क्योंकि मैग्नीशियम ई डी टी ए के साथ तुरंत रिएक्ट कर जाता है, कैल्शियम ई डी टी ए के साथ तुरंत रिएक्ट नहीं करता है दोस्तों, लेकिन मैग्नीशियम ई डी टी ए के साथ तुरंत रिएक्ट कर जाता है और इसी वजह से बन जाएगा आपका कंपाउंड मैग्नीशियम ई डी टी A. अब इस वाले कंपाउंड को आप लोग बिल्कुल ईजिली तरीके से टाइट्रेट कर सकते हैं। मैग्नीशियम ई डी टी ए को मतलब कि मैग्नीशियम ई डी टी ए को आराम से आप टाइट्रेट कर सकते हैं। जब आप टाइट्रेट कर लेंगे तो आपकी वैल्यू निकल आएगी और जब वैल्यू निकल आएगी तो आप उसको बस उस फॉर्मूले में पुट करना है और बस जब जैसे ही आप इस वैल्यू को फॉर्मूले में पुट करेंगे आपको तुरंत उसका वैल्यू मिल जाएगी और फॉर्मूले में पुट करते ही आपको उस कैल्शियम की कंसंट्रेशन पता चलेगी कि कैल्शियम कितना था। तो दोस्तों ये titration कब यूज़ होता है? ये titration कैल कैल्शियम के साथ यूज़ होता है, लेड के साथ यूज़ होता है और मर्क्यूरी के साथ भी यूज़ होता है। तो कैडियम, लेड और मर्करी, इन तीनों की कंपाउंड, इन तीन और कैल्शियम भी दोस्तों होता है। तो इन चारों की अगर आपको कंसंट्रेशन निकालनी है तो आप लोग डायरेक्ट titration नहीं करेंगे, आप लोग करेंगे रिप्लेसमेंट titration, क्योंकि ये डायरेक्ट titration से निकलने वाला नहीं है। इसके लिए स्पेशल इसके लिए स्पेशल titration है वो है आपका replacement titration. So I hope so आपको ये बात समझ में आई होगी। और ये जो मैंने ये पैराग्राफ लिखा है इसको आप पढ़िएगा, इसको मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से समझाया है कि रिप्लेसमेंट titration होता क्या है। तो वीडियो को मैं और लंबी नहीं कर सकता हूँ, इसलिए मैंने आपको ये पढ़ के नहीं बताया, लेकिन आप मेरी रिक्वेस्ट है कि आप इसे पढ़िएगा और अगर आपको कुछ भी कंफ्यूजन हो तो आप प्लीज़ कमेंट में करके भेजिएगा और हम लोग को सपोर्ट करिए। Thank you guys for watching our video.